Hi guys, welcome to the another new video. Today is Friday and uh, एक और नए वीडियो पे हम बात करने वाले एक नए कॉन्सेप्ट पे देखेंगे। फ्राइडे नॉलेज सीरीज़ हम एवरी फ्राइडे को एक कॉन्सेप्ट आपसे रिवील करते हैं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एक बहुत ही बेहतरीन एक ट्रेड सेटअप मैं आज आपसे शेयर करने वाला हूँ, तो इसलिए इस वीडियो का आप एंड तक देखिए कौन सा वो सेटअप है, किस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो या फिर आप swing trading करते हो, पोजिशनल जिसको बोलते हैं हम, तो दोनों के लिए ये बहुत ही यूज़फुल होने वाला है ये सेटअप। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, क्या कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको धीरे धीरे करके पूरा डिटेल बताऊंगा मैं आपको। सो बने रहिए वीडियो में एंड तक। दोस्तों जैसे कि आपने शुरू में ही सुना होगा कि हम ट्रेड सेटअप पे बात करने वाले हैं। सो ट्रेड सेटअप होता क्या है कि एंट्री एंट्री एग्जिट के रूल्स हम फिक्स करेंगे by using particular some tool. तो आज का जो टूल हम यूज़ करने वाले हैं वो टूल है S M A, simple moving average. And simple moving average को हम यूज़ करेंगे। बहुत ही एक बेहतरीन तरीका है जो कि आप लोग काफ़ी लोग इसको जानते भी होंगे, बट इसका पावर अभी तक आपने नहीं देखा होगा। How you can use and increase your trading setup का एक्यूरेसी कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। तो हम यूज़ करने वाले हैं 55 SMA। अगर आप मेरे पुराने फॉलोअर हो, काफ़ी टाइम से मुझे फॉलो करो, तो you know कि मैं 55 SMA use करता हूँ। और 55 SMA ही क्यों करता हूँ उसके बहुत बार मैंने रीज़न बताया हुआ है। तो सबसे पहले एक सिंपल रीज़न बताता हूँ, it's a fib number, Fibonacci number है ये, and that is the one main reason I use Fibonacci number को मैं 55 SMA में यूज़ करता हूँ। तो चलिए समझते हैं इसको डिटेल में कि किस तरीके से हमें ट्रेड सेटअप को यूज़ करने से पहले moving average as a support and resistance देखना पड़ेगा हमें। सो एम ए है 55 का पीरियड हम यूज़ करने वाले हैं। अभी हम डेली चार्ट पे बात करेंगे। सो डेली चार्ट पे 55 SMA अगर हम प्लेस करते हैं तो moving average will always act as a dynamic dynamic support and resistance. आपने हॉरिजॉन्टल सपोर्ट रेजिस्टेंस देखा होगा कुछ इस तरीके से, बट डायनामिक मतलब कि एंगुलर, मार्केट में प्राइस ऊपर जाएगा नीचे गिरेगा तो वहाँ पे भी सपोर्ट बनते जाएंगे, तो हर जगह पे हम हॉरिजॉन्टल यूज़ नहीं कर सकते। सो ऐसे में है मूविंग एम ए है 55 S M A will act as a very important area of support and resistance. My like अगर Moving Average स्लो प्राइसिंग है और प्राइस ऊपर जा रहा है, सो जब भी वो नज़दीक आएगा यहाँ पे it will act as a good support and price फिर से बाउंस बैक करेगा। सेम वे में अगर Moving Average का स्लोप डाउन है, प्राइस नीचे ट्रेड कर रहा है और जब भी बाउंस करेगा ऊपर जाएगा तो यहाँ पे ये रेजिस्टेंस का काम करेगा और वहाँ से हमसे फिर से हमें मार्केट में एक सेल ऑफ भी देखने को मिलता है। सो, इस केस में इसने सपोर्ट का काम किया और इस केस में इसने रेजिस्टेंस का काम किया। कुछ एग्जांपल्स मैं आपको दिखाऊंगा इसके जो कि काफ़ी यूज़फुल होंगे, तो पहले वो भी एक बार देख लेते हैं। सो, ये है निफ्टी का chart daily time frame and आप देख रहे हो कि प्राइस काफ़ी बार Moving Average के नज़दीक आ रहा है, यहाँ पे देखिए, और वहाँ से नीचे सेल ऑफ देखने को मिल रहा है हमें। यहाँ पे भी आया Moving Average से ब्रेक करके नीचे सेल ऑफ देखने को मिला। सो ये एक सपोर्ट रेजिस्टेंस का बहुत ही अच्छा वर्क करता है। यहाँ पे भी आप देख पा रहे हो नीचे आया, यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम कर रहा है Moving Average. देखते हैं कोई पर्टिकुलर स्टॉक में देखते हैं, रैंडम स्टॉक्स में ले रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पर भी अब डेली टाइम फ्रेम में प्राइस Moving Average के नज़दीक आया और हमें एक अच्छा रैली देखने को मिला। सो सपोर्ट का काम कर रहा है, यहाँ पे भी आप देख पा रहे हो, यहाँ पे भी आप रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। सो इस तरीके से लोअर टाइम फ्रेम में भी अगर आप यूज़ करते हो वहाँ पे भी ये कॉन्सेप्ट यूज़फुल होगा। 15 मिनट टाइम फ्रेम में भी देखोगे जब भी जब भी प्राइस Moving Average के नज़दीक आ रहा है, यहाँ पे यहाँ पे ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, तो सपोर्ट का काम कर रहा है राइजिंग Moving Average में। सेम वे में अगर प्राइस नीचे गिर रहा है, Moving Average का स्लोप डाउन साइड पे है, तो वो एक रेजिस्टेंस का काम करेगा लाइक दिस। यहाँ पे देखिए आप, price moving average slope down, price whenever comes to near moving average sell off देखने को मिल रहा है। So it is acting as a very important resistance zone. So काफ़ी क्लैरिटी आया होगा कि moving average as a support and resistance. So ये कॉन्सेप्ट पे आप थोड़ा सा और प्रैक्टिस करिए तो आपको ट्रेड सेटअप ढूंढने में भी बहुत सिंपल सिटी मिलेगी आपको। अभी एक कॉन्सेप्ट है मेरा CIP, हम जो काफ़ी बार यूज़ करते हैं, चेंज चेंज इन पोलैरिटी जिसको बोलते हैं, रोल रिवर्सल भी बोलते हैं। सो सिंपल कॉन्सेप्ट है, अगर ये सपोर्ट है तो मार्केट जब भी सपोर्ट ब्रेक करेगा और ये लेवल पे वापस आएगा और यहाँ से रिजेक्शन ले रहा है, तो इसको हम बोलते हैं CIP। और एग्जैक्टली अगर एक रेजिस्टेंस है, मार्केट ये रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहा है और वापस वही लेवल से रीटेस्ट कर रहा है, प्रीवियसली जो रेजिस्टेंस था now it act as a support. तो ये हो गया यहाँ पे CIP। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको हम डायनामिक वे में भी यूज़ करेंगे। So let's now learn the trade setup. Trade setup क्या है वो हमें देखना है, और उसमें एक छोटा सा ट्विस्ट है वो हमें यूज़ करना है। सो ट्रेड सेटअप में हम टूल यूज़ करने वाले हैं 55 SMA and जो कॉन्सेप्ट है वो हम CIP यूज़ करने वाले हैं, CIP at first. ये एट फर्स्ट क्या है, there is a twist, यही एक ट्विस्ट है जो हमने इसमें यूज़ किया हुआ है। और वही आपका एक्यूरेसी अगर इस नॉर्मल अगर यूज़ करते हो तो 55 टू 60% का एक्यूरेसी है, बट अगर आप ये एट फर्स्ट वाला कॉन्सेप्ट यूज़ करोगे तो एक्यूरेसी 70% से ज़्यादा इसका मिलेगा हमें। तो समझते हैं ट्रेड सेटअप में एंट्री एग्जिट कैसे करना है। मैं यहाँ पे पहले एक बार ग्राफिकल आपको वे प्रेजेंट कर लेता हूँ। Like let's say moving average का स्लोप डाउन है और प्राइस नीचे ट्रेड कर रहा है और Moving Average को कट कर रहा है नीचे से ऊपर, and whenever it comes to the moving average again it will act as a support now. So ये फर्स्ट टाइम जब करेगा वहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। जो भी बुलिश कैंडल है सो उसका हाई क्रॉस करेगा वहाँ पे एंट्री, उसके लो के नीचे SL and one raise to three के रिस्क टू रिवार्ड रेशियो के साथ आप इसका टारगेट भी ले सकते हो। और इसका एग्जैक्टली अपोजिट सेलिंग में, इसको मैं पहले आपको चार्ट्स पे दिखाता हूँ तो काफ़ी इजी हो जाएगा। सो, पहले डेली चार्ट पे देखते हैं हम। डेली चार्ट पे टाटा स्टील, सो टाटा स्टील में अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पे Moving Average के नीचे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे प्राइस ये 55 SMA है, उसके नीचे ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे इसने क्रॉस किया और यही Moving Average पे ऊपर जाके वापस नीचे आ रहा है। सो दिस इज CIP, यहाँ पे entry, this is your SL। कुछ दिन कंसोलिडेट किया and see the rally, and this is a big rally, काफ़ी बड़ा रैली है। सो, अगर आपका एंट्री यहाँ पे so eight to nine to ten percent का मूव है यहाँ पे। एक और एग्जांपल लेते हैं हम, यहाँ पे भी आप देख पा रहे हो प्राइस नीचे था Moving Average के, यहाँ पे यहाँ पे नीचे ट्रेड कर रहा है, यहाँ पे उसने क्रॉस किया एंड फर्स्ट टाइम यहाँ पे CIP बना रहा है। ये आपका एंट्री, ये आपका SL and see this is a rally. So ये हो गया डेली टाइम फ्रेम पे। इसी को आप स्मॉलर टाइम फ्रेम में भी यूज़ कर सकते हो, इंट्राडे टाइम फ्रेम में पंद्रह मिनट में। बैंक निफ्टी में चलते हैं। सो बैंक निफ्टी में आपको काफ़ी बार देखने को मिलेगा। सी आ, एक अच्छा सा सपोर्ट का काम कर रहा था Moving Average, यहाँ पे इसने ब्रेक किया, यहाँ पे भी रेजिस्ट किया, यहाँ पे भी रेजिस्ट किया और वहाँ से हमें नीचे के साइड ही रैली देखने को मिल रहा है।
आगे जाके आप बैक टेस्ट करोगे तो बहुत बार ये देखने को मिलेगा। काफ़ी बार फेल भी हो सकता है, ऐसा नहीं है। जैसे कि यहाँ पे क्रॉस किया, यहाँ पे सपोर्ट लेना है और आइडियली यहाँ से हमारा सेटअप में ऊपर जाना चाहिए, बट यहाँ पे एसएल आपका हिट हुआ है। सो, काफ़ी बार एसएल भी हिट होते हैं। सो, कोई भी स्ट्रेटजी फुल प्रूफ नहीं होती हंड्रेड परसेंट, बट अगर उसका एक्यूरेसी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट के उसके भी ऊपर मिल जाए, which is a very very good sign. इसको एक बार निफ्टी इंडेक्स में भी देख लेते हैं। सो, आप इसके थ्रू ऑप्शंस भी ट्रेड कर सकते हो बाय द वे. सी यहाँ पे Moving Average को क्रॉस किया, यहाँ पे सपोर्ट पे हैमर बना हुआ है Moving Average पे, एंड ये रैली हुआ है। यहाँ पे नीचे क्रॉस किया Moving Average को और प्राइस यहाँ तक आया, यहाँ पे rejection and we have seen a good rally on down side. So CIP बन रहा है एट फर्स्ट लोअर साइड पे, यहाँ पे बुलिश साइड पे सीआईपी बना था। सो, आपको इस तरीके से ट्रेड्स मिलते रहेंगे continuously. So you can also trade options index में अगर कर रहे हो तो, और डेली चार्ट को यूज़ करके आप स्विंग ट्रेड कर सकते हो। So this is whole trade setup about swing trade as well as intraday trade. Hopefully आपको ये समझ में आया होगा। uh, इस uh, इसको आप बैक टेस्ट करिए, यही सेटअप को आप कम से कम हंड्रेड चार्ट्स पे बैक टेस्ट करिए। सो आपका उसमें कॉन्फिडेंस भी आएगा और उसके थ्रू आपको एक और ट्रेड कैसे लेना है वो भी आपको समझ में आएगा। सो मिनिमम हंड्रेड चार्ट्स आप प्रैक्टिस करिए, बैक टेस्ट करिए और उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हो आपके ट्रेडिंग के अंदर। सो, ये वीडियो में इतना ही। आशा रखता हूँ आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Thank you so much. Good bye everyone and happy trading.